निस्या जी बहुत सवागत है क्या तुन कि लौई कुछ आपस है और नी मैने तो जब भी देखा एंटुद लोग अपने अपने गले मिल करें भाई-भाई करते रहें चाहे वो देश पांडे जी हो चाहे वो पमन जी हो चाहे वो खेसारी लाल जी हो और कुल मिला करके एक भोजपूरी हम लोगों की माता हैं और उनके हम बच्चे हैं तो सब लोग एक मा के बच्चे हैं तो भाई-भाई कितने दिन लड़ सकते हैं इस तरह राजनिती में जाती को लेकर राजनिती होती है भुस्पूरी इंडस्ट्री में बभवान और अहिरान को लेकर राजनिती हो रहे हैं इसको तो मैं उतना नहीं कहना चाहूंगी क्योंकि कहूंगी शाप शब्दों में तो लोगों को बड़ा तीखी मिर्ची मेरी बात लगती है लेकिन बबवान और अहिरान के छोड़ के भईया एक्ठ पंडितान भी हमन जो कि मैं हूँ ठीक है तो यह तो मैं भी कहना चाहूंगी कि देखिए पंडी जी लोग में जैसे रितेश पंडे जी हैं इतना अच्छा गाना गाते हैं लेकिन फिर भी दबाये जाते हैं और उसमें फिर हमारे अर्विन दकेला कलू जी हैं बहुत सारे ऐसे कलाकार हैं जो ब्रामण कलाकारों को भी समर्थन नहीं दिया जाता है मुझे एक ऐसा आप कलाकार बता दीजे संजे जी जो ब्रामण हो करके भी आज बहुत आगे हैं मुझे आप बता दीजे निशा पा कई अ काम हिंदी बगरा में चाहिए नहीं कि हुंखा उनको भूझ पूरी को खड़ा करते हैं में अब जसे हमने देखा था मैं बहुत छोटी थी एक बार मैं एक स्टोरी बताती हूं कि चांदी वली में इस्टूडियो में गई थी वहां गंगा जमना शरुसती की परिम की शूपिन चल रही थी जिसमें तीन हीरो एक साथ काम कर रहे थे जिसमें दिनेश लाल चाचा जी थे पूरी कंप्लीट हो जाती थी बाद में वो लोगों में क्या होता था मुझे नहीं मता लेकिन फिल्में बड़ी अच्छी बन दिए आज के देख में भाईया फालाना हीरो रही तो हम न करब भाईया डेकाना हीरो रही तो न करब हो हीरोई नमके चाहिए यह सब चीज पता गाते ंगर को चाहे ओब रही है वहलोग रहा है और मुझे लगता है जो वह अपना अच्छा काम कर लेता है कि यह लड़ रहा है वो लड़ रहा है मेरा काम बन रहा है मैं अपनी शूटिंग में ब्यास्त हूँ तो ऐसा अपना माइंड हो सेट करके चलते हैं और मुझे लगता है कि अक्षरा जी बहुत अच्छा दाम कर रही है बीग बॉस में कैसा था उनका एक्टिविटी हो जाते हैं जब हम लोग तो छोड़ते नहीं जो चूएगा उसे जो छेड़ेगा वो मार खाएगा सिंपल सी चीज है देखिए आप छेड़ो मतना अगर आप शेर है वो बैठा है शांती से जब आजस्ति जाके उसकी मूझ खीचोगे तो क्या होगा बुराएगा नहीं न तो मेरी मूचों को खीचा जाता है एक तरीके से तो मैं मजबूर हो जाती हूं कि मुझे मतलब अपनी मूच को बचाना होता है कि बाल उखड़ेगा तो दर्द होगा यहां फुंसी हो जाएगी अप इंपल्स हो जाएंगे उसको बचाने के लिए मुझे रियक्ट करना करत सबसे जाएदा जो वाहर गएट हैं वहें मिर्षुबा जी की बहुत पसंड मैं पारिवारी फिल्में बनाते हैं और बहुत ही अच्छी उनकी और फिल्में लगती है, स्टोरी लगती है, शूट लगता है, वैसे ही पवन भाया कि मुझे आवाज बहुत पसंद है, मैं एक्टिंग के लिए नहीं कहूंगे लोग, उनके भी दीवाने हैं, लेकिन मुझे परसनली उनकी आवाज बहुत पसंद है, आवाज मुझे लगता है कि वह सरसती का God gifted है ऐसे ही खेसारी जी का ना मुझे उनकी comedy फिल्मों में comedy और उनकी performance as an on stage मैंने उनके साथ करीबन मुझे लगता है मुंबाइल में टिकेट शो लेकर के या बाहर के शो लेकर के मैंने पचासो शो किया होगा पचासो शो में मैंने जो पसीना उनका बहता है न य मुझे तीनों जन तीन काटेगरी में अच्छे लगते हैं अब आप यह कहिए कि अमिता बच्चन जी अच्छे सब कुछ हो सकते तो वैसा तो कोई इंसान धर्फीते हैं लेटेस क्या नई प्रोजेक्ट है अपके लेटेस नई प्रोजेक्स में मैंने अभी एक रिसेंटली बहुत अच्छा प्यारा हिंदी गाना अभी दो दिन पहले में आया है और मेरे कंटीनियू हिंदी सॉंग्स भी आ रहे हैं और आप लोग के आशिरवाद से बहुत अच्छा प्यार भी मिल रहा है लोगों ने मुझे हिंदी में भी डाइजेस्ट किया जैसे कौन से गाना मुखडा बहुत प्यारा सा है तुम मिले दिल खिले आशियाना बन गया जिन्दगी का नया एक फसाना बन गया था बोए थे जो सपने आखोने मेरे आसुओं की बारिशे उनको धो रही है हो यारा परिवी तो हिंदी में मेरे अब बहुत सारे गाने आच के लगबर मैंने तीस गाने रिलीज्ट कर चुके दर्सकों कुछ कहना चाहते अपने तरफ से च्टना कहना चाहते हूं विज्जैसे अब तक 10 साल से मतब 2010 से मैंने इंडस्ट्री में अपनी कदम लखी है बिना किसी के सिरपयर और बिना किसी के सपोर्ट के मैं आज 2022 चल रहा है 12 साल 11 सट मेरा इंडस्ट्री में जो जर्नी है सिर्फ आप दर्शुकों की वज़े से हैं वरना अगर किसी के सपोर्ट से आई होती तो आज पर या किसी भी अकाउंट पर आप लोग इतना ज्यादा शेयर और सपोर्ट करते हो उसके लिए बहुत बहुत थैंक्यूद